वीडियो का थमनेल देखकर आपको पता ही चल गया होगा कि हम दुनिया की सबसे महेंगी घडियों के बारे में बात करने वाले तो चलिए सबसे में बात करूँ तो आज की जनरेशन में ज़्याद से ज़्यादा दिखावे पे ध defend दिया जाता है कि मेरे पास कितना पैसा है लोग अपना पैसा इंवेस्ट करने के लिए हर चीजों में उपयोग करते हैं जैसे कि घड़ी घड़ी ताइम तो वही बता थी है लेकिन अपना पैसा इंवेस्ट करके महंगी घड़ी लेकिन लोगों को दिखाना चाहते हैं कि उनके पास कैसा कितना पैसा है तो आज हम इतने ही महंगी और बहतरी घड़ियों के बारे में बात करने वाला है जो सोचकर आप भी बोलूँगे कि वाव क्या घड़ी है ये घड़ी काश मेरे पास बरहे थी तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते है बीना किसी बात के लेकिन वीडियो के स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दू अगर आपने हमारी वीडियो को सब्सक्राइब नहीं करा है तो अभी जल्बी से सब्सक्राइब कर दीजे और सब्सक्राइब के बाजू में जो आपको बेल आइकन दिखता है घंटे का बटन दिखता है उसको भी प्रेस कर दीजिए तो चलिए शुरू करते हैं 5. Koopa 2-0 गड़ी अगर हम दुनिया के सबसे महंगी और बैतर इन घड़ियों के बात करें तो कोपा 2-0 करेट इन बैतर इन घड़ियों के लिश्ट में आती है इस घड़ी के में बात करते हैं इसमें आचस्छाच तक अलग-अलग रंग के अलग-अलग आकार के हीरे गड़े ह हुए है इसे खासियत है किसके बीचों बीच में एक 15.37 का पिंग कलर का हीरा है और साथ ही साथ में 12.79 नीले कलर का हीरा और 11.36 का हीरा गड़ा हुआ है अगर आप इस घड़ी को देख लोंगे तो आप को चाहा होंगे कि मेर पास यह गड़ी काश होती है अगर मैं इस घड़ को परचेस नहीं कर से बीचेस घड़ी का प्राइस राइस लुटार होई ना अगर आकशा लग रहा है तो आप हमारे उडियो को लाइक भी कर सकते तो चलिए अगली घड़िकों देखते है इस जैगर जो लेक गुनत इस keen अगर मैं इस घड़ी के मालिक की बात कर जू जो 신raza , पेसकत लेसिका राहिसी टीए जो आने वाले सभी घडिओ का रिकॉर्ड तोड दिया खासकर्पार आपने इपनी बेटी के लिए घडिए उन्हें बेटी का नाम बादे उन्हें को घडि किया था अगर आपकेाअग अगर आपके हीफ और एकदम एट्रेक्टिव दिखती है और इस घड़ी की में बात करूँ प्राइस की तो इसका प्राइस डिक्लियर नहीं हो सकता है ये घड़ी दुनिया की सबसे बैतरीन और मेहंगी घड़ियों में से मानी जाती है ये घड़ी फ्रांसिसी रानी मारियो डोनेट के लिए बनाई गई थी जिसे 1983 में जेनेस्करो म्यूजिम से चुरा लिया गया था जिसे 2007 में प्राप्त कर लिया गया था और नेस्कले हायक यूअक नामक ने इसे 2004 में फिर से बनाने को दे दिया था लेकिन कारिकरों को ये घड़ी बनाने में बहुत मैनत लगी थी अगर इस घड़ी के में बात करो तो ये घड़ी वहार रखी गई थी जहां फ्रांसिसी की करानी का टूल बॉक्स था और अगर इस घड़ी के हम प्राइस की बात करेंगे तो इस घड़ी का प्राइस है दो और 25 करोड जी हां दो ग्राफ डाइमंड फैसिनेशन ग्राफ डाइमंड द्वारा बनाय हुई ये घड़ी इतने खासी है था है कि इस खासेत के बारे हम सोज भी ने सकती ये घड़ी के द्वारा अंगुटी में तब्दिल हो सकती है जी हाँ ये घड़ी से अंगुटी में तब्दिल हो सकती है इस घड़ी की में अगर बात कर तो इसमें 152.96 कैरेट के हीरे लगे हुए है और इसके बीचों बीच में जो oval shape का आपको जो हीरा दिख रहा है वो इसके lead प्रकार से आप इसका उप्योग कर सकते हैं चाहे तो आप इसे घड़ी में लगाकर lead ये घड़ी बन सकती है या आप इसे निकाल कर एक ring की तरह पहन सकते हैं तो दिखने में एकड़म खास रह सकती है अगर हम घड़ी की MRP की बात करें तो ये घड़ी कम से कम तीन अरब रूपए की है जी हां तीन अरब रूपए की है जो इसे घड़ी को एकड़म खास और बहतरीन बनाती है अगर आप दुनिया की सबसे महेंगी गड़ी और बहतरीन गड़ी को चाना चाते हैं उसको पाना चाते है तो ये गड़ी बिल्गुल आपके लिए है तो देखिये इस गड़ी को ये graph diamond द्वारा बनाई हुई गड़ी समय बताने के लिए कम और अमेरी जलकाने के लिए जादा बनी हुई है ये घड़ी की में अगर बात करो तो ये 110 karat की बनी हुई है जिसमें अलग-अलग रंके और अलग-अलग आकार के हिरे जड़े हुई है जो इस घड़ी को दुनिया की सबसे नंबर वन डिजाइन बनाती है अगर इस घड़ी की में बात करो तो ये खुजवन द्वारा 1000 समय में तयार की हुई गड़ी है जो इस दुनिया की सबसे बेस्ट डिजाइन है पुरे वर्ड में इस घड़ी के मैं MR की की बात करूँ तो आप इसको देखे हैरान रहे जाओंगे जो 4 अरब 12 करोड है जी है सही कह रहा हूँ मुझे आप बताए इन में से आपको सबसे बहतरीन कौन सी घड़ी लगी और आप मुझे इसमें कमेंट को बता सकते है और आप इस वीडियो को शेर करिए जो घड़ी का दीवाना है ठैंक यू